दोस्तो स्वागत है हमारी आज की इस वीडियो में दोस्तो आज मैं आप लोगो देट मन्थ सेट करने के लिए बताऊंगा और जो हमारे चैनल नहीं है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें दोस्तो पहले आपको क्या करना है fit pro application को download करना है उसके बाद से आपको इस button को press करना है तो आप देखेंगे कि यहाँ पर जो है कि बहुत सारे option दिखाई दे रहे हैं लेकिन आपको क्या करना है time date set करना था आपको एह three dot वाला जो दिखाई दे रहा है पर उसे आपको ऐसे touch करना है तो आप लोग नीचे देख रहे हैं यहाँ पर दिखाई दे रहा है set time इस पर आपको एक बार क्लिक करना है और आपको ऐसे इंटरफेस है यानि कि 12 बच कर और एक मेंट हो रहे हैं तो आपको क्या करना है पांच बजाना है तो आप नीचे वाले यहाँ पर जो है कि आप दावेंगे तो आपको यहाँ पर जो है कि 5 बच जाएगा और 6 बजाना है तो यहाँ आप उपर दबाएंगे तो 6 बच जाएगा 7 बच जाएगा 8 बच जाएगा तो हम 8 बच जाएगा 8 बच कर हमें क्या करना है 10 मिट करना है तो उपर यहाँ दबा से मेटरें तो हम 10 मेट अपको क्या करना होगा तो आपको क्या करना होगा टाइम से दाबेंस रएंगे देख रहे हैं मॉर वाला है उसके नीचे आपको set date दिखाई दे रहा है पहला नहीं दूसरा आपको touch करना है उसके बाद से आपको यहां से जैसे time बता हैं वैसे आपको यहां से तारिक चेंज करना जो भी आपको तारीक महीना चाहिए आप यहां से चेंज कर सकते हैं ऐसे यहां से जो है कि तारीक महीना और सन आप तीनों यहां से दाप करके अधिक बढ़ाना है तो यहां से आप बढ़ा सकते हैं जो भी बढ़ाना है आप यहां से बढ़ा सकते हैं और घटाना यहां पर जो है कि आपको 8 बच के 10 मिट दिखाई रहे हैं और जो डेट मिलाए हैं यहां पर दिखाई दे रहा है तो ऐसे करके आप टाइम डेट मिला सकते हैं फिर मिलेंगा अगली वीडियो में तब तक लिए नमस्कार